आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे पालक की कोफते तो इसके लिए एक गड़ी पालक को अच्छे तरह से धो कर काट लिया है एक पाल भेशन ले लिया है और एक प्याज बारी काट कर लिया है थोड़ा हरा दनिया और चार पाच हरी मिर्च भी काट लिया है मसालों में जाएगा आदा चमच नमक आदा चमच चाट मसाला आदा चमच हल्दी पाउडर आदा चमच गर्म मसाला आदा चमच कुटी लाल मर्च आदा चमच आमचूर पाउडर आदा चमच सौट पाउडर तो ये सब सामन कोफते बनाने में लगेगा तो चलिए कोफते बनाते हैं तो सबसे पहले बेशन को पालक में डाल देंगे और हरी मेर छरा धनिया प्यास भी डाल देंगे और ये सारे मसाले भी डाल देंगे अब इसका एक डो तैयार कर लएंगे पानी नहीं मिलाना है इसको ऐसे ही एकटा करना है ये डो फॉर्म में आ जाएगा आदा बाउल बेशन और डाल लेंगे चैकि एक बाउल इसमें कम रहा था बेशन भी पालक की कॉंटरिटी के ऊपर है जिकना हमारा पालक होगा उसे साब से हमें बेशन भी मिलाना पड़ेगा बस बाइंड हो जाए हमें इतना ही रखना होगा अब देखिए बाइंड होने लगा है अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं अब इसमें एक चम्मच के करीब ऑइल डालेंगे और इसको चिकना कर लेंगे दो को चिकना कर लेंगे अब इसे आदे घंटे का रेस्ट कराएंगे एक बौव्ल तेल गर्म कर लिया है और इसमें यह मेठी दाना डाल देंगे इसे चटलने देंगे और दो बड़े चम्मच लेसन का पीच्ट जालेंगे आदे चम्मच लेसन का पीच्ट और आखे चमच अद्रक का पेस्ट डाल कर दो मिनिट तक भूनेंगे दो मिनिट हो चुपे हैं तो एक चमच भर कर दनिया पाउडर डाल देंगे आदा चमच नमक और एक चमच मर्च पाउडर डाल कर भूनेंगे आदा चमच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी डाल देंगे तक दुखने में भी अच्छा लगी थोड़ा पानी डालेंगे मसाले अच्छी तरह से घुन जाएं अब एक पकोने में पानी बॉयल होने के लिए रख दिया है अब बेशन के भी हम बॉल्स बना लेंगे कोफते बना लेंगे इसके पानी भी बॉयल हो चुका है तो इसमें एक चमच के करीब ओयल डाल देंगे और उबलते हुए पानी में जो पालक बेशन के कोफते बनाएते हुँ डाल देंगे हिनको 10 मिनिट तक बॉयल कर लेंगे तो सारे कोफतों को डाल देंगे हम रसाला भून चुका है तो अब इसमें आदा बॉल फैटी भी दही डाल देंगे कोफते हमारी बॉयल हो चुके हैं और पानी से निकालकर इसे 10-15 मिनिट तक ऐसे ही छोड़ दिया था ताकि इसका पानी ड्राई हो जाए प्राइप रेंग में बॉयल गरम कर लिया है और इसमें कोफते डाव रहेंगे इसमें हल्का कलारामी देंगे विला विलाकर चारच रखते शुख लेंगे बहंते हुए मसाली में आदा चिम्मच गरम मसाला पाउडर ढाल देंगे बॉक्तों में भी हल्का कलारामी लगा है अविसमत खोड़ा और कलारामी देते हैं कोफते भी प्राई हो चुके हैं अब इनको निकाल लेते हैं अब इनको निकाल लेते हैं मसाला भी बन चुका है तो अब इसमें ग्रेवी बनाने के लिए थोड़ा पानी डाल देंगे और बॉल आने देंगे पानी में बॉल आ चुका है तो इसमें कोफते डाल देंगे और पांच मिनिट तक इसको धीनी आज पर पकने देंगे कोफते अच्छी तरह से पक रही है और इन्हें पकते होवी पांच मिनिट हो गया है चुला बन कर देंगे रूपट से राधनिया डाल लेंगे यार है पालक के टेस्टी कोफते आप भी जरूर ट्राइ करें वीडियो पसंद आए तो लाइक करें कमेंड्स करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू